हेलो दोस्तों, आज हम लोग डिटर्मिनर का प्रॉब्लम देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग डिटर्मिनर कंप्लीट किए थे, एडजेक्टिव कंप्लीट किए। आज हम लोग क्या करेंगे, उसका प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। हम लोग अपना समय बचाने के लिए प्रॉब्लम्स को यहाँ पर लिख लिए हैं। ये सारा क्वेश्चंस किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया हुआ है दोस्त। अब क्या है कि हम लोग एक एक करके प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, इतना ही नहीं हम लोग और भी सॉल्व करेंगे, बट हम लोग का ये बिगिनिंग है, स्टार्ट है, तो हम लोग एक एक करके सॉल्व करते हैं दोस्त। ट्राई करेंगे समझने का यहाँ पर क्यों यूज हुआ, क्या क्या यूज किया जा सकता है। हम लोग सारा ऑप्शंस को ट्राई करने का कोशिश करेंगे दोस्त, ट्राई करेंगे इसको, सारे ऑप्शंस को हम लोग फाइंड आउट करेंगे क्या क्या हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं। चलिए एक एक करके यूज़ करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट हम लोग करेंगे क्योंकि हम लोग को बहुत सारा प्रॉब्लम्स को हैंडल करना है दोस्त। अब एक एक करके करेंगे। He is a good boy, he is a good boy, blank space, father is a doctor. अब आप सोचिए क्या इसमें फील करेंगे हम लोग। He is a doctor, he is sorry, he is a good boy, वह एक अच्छा लड़का है। फादर इज अ डॉक्टर, मतलब यहां क्या भराना चाहिए? वह एक अच्छा लड़का है, उसके पिताजी एक डॉक्टर हैं। ऐसा लग रहा है, सुन के अच्छा लग रहा है। वह एक अच्छा लड़का है, उसके पिताजी एक डॉक्टर हैं। तो हम लोग अगर यहां पर हिज लगाएं तो कैसा लगेगा? परफेक्ट। तो हम लोग यहां पर हिज लगा देंगे तो हम लोग को बहुत अच्छा लगेगा दोस्त। His father is a doctor. कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करते समय एक बहुत ही बेसिक चीज आप लोग को ध्यान में रखना है दोस्त। ट्राई करेंगे जहां तक संभव हो सके सेंटेंस का मीनिंग आपको अगर ध्यान में आता रहेगा ना तो इसको फील करना बहुत इजी हो जाएगा। सेंटेंस का हिंदी को समझने का ट्राई कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा सबका हिंदी निकालना, अपने आप देखिएगा आपको एक क्या भरना चाहिए, एक दिमाग में ओवरव्यू आना शुरू हो जाएगा। All blank space mangoes are rotten, मतलब सारा कुछ हो सकता है यहां पर जो आम है क्या है, आर रॉटन, मतलब सड़े हुए हैं। रॉटन माने खराब हो जाना, सड़ जाना। तो क्या भराना चाहिए इसमें, क्या होने से इसका अर्थ सही निकलेगा दोस्त, एक बार ध्यान दीजिए। ऑल यहां पर आप चाहें तो दीज लगा सकते हैं या दोज लगा सकते हैं। All these mangoes are rotten या all those mangoes are rotten. These या दोज दोनों में से कोई भी आप फील कर सकते हैं। ये सभी आमे या वो सभी आमे क्या हैं, खराब हो गई हैं, सड़ी हुई हैं। ठीक है, तो यहां पर आप दीज या दोज कुछ भी लगाएंगे, दोनों से परफेक्ट इसका मीनिंग निकल रहा है दोस्त। दोनों नहीं लगाएंगे, दोनों में से कोई एक लगाएंगे। क्लियर है? इसका आप अर्थ देखेंगे, अर्थ के हिसाब से फील करेंगे। Would you like to have blank space book और blank space one. Would you like to have, आप क्या लेना पसंद करेंगे, ये किताब या वो वाली? यहां पर बुक नहीं लगा हुआ है दोस्त, आपको अर्थ समझना पड़ेगा। Would you, would you like to have, अगर यहां पर आप लगाएं दिस बुक और दैट वन, आप ये किताब पसंद करेंगे या फिर वो वाली? जैसे आपसे पूछते हैं ना, आपको ये वाली चाहिए वो वाली चाहिए, पापा भी पूछते हैं, घर में कोई भी पूछता है, हम बोलते हैं ना पापा ये वाला चाहिए हमको, तो पापा आपको वो वाली देते हैं। तो would you like to have this book और दैट वन, ऐसा लगाएंगे तो शायद हमको लगता है अच्छा बैठेगा। What was blank space noise, इसका अर्थ निकालने को चाहिए। वह आवाज क्या था, व्हाट वाज दैट नॉइज, कैसा लग रहा है सुन के, वो आवाज कैसा था। मान लें आप यहां पर बैठे हैं, पढ़ रहे हैं, बगल से कोई आवाज आती है, आप पूछते हैं अपने छोटे भाई से, दीदी से, किससे भी, अरे वो आवाज कैसा था यार, कौन सा आवाज आया? तो व्हाट वाज दैट नॉइज अगर बनाएंगे तो शायद हमको लगता है अच्छा लगेगा यहां पर। Blank space boys will soon join us, मतलब लड़के हम लोगों को जल्द ही ज्वाइन करेंगे, मतलब हम लोग को आकर आपसे, हम लोग से, हम लोग के ग्रुप में आकर मिल जाएंगे, ऐसा कुछ। तो क्या लगना चाहिए यहां पर, दीज बॉयज या फिर दोज बॉयज, क्योंकि ये प्लूरल है तो हम लोग क्या करेंगे, कौन सा लगाएंगे, डिमॉन्स्ट्रेटिव लगाएंगे, डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव लगाएंगे यहां पर, या डिटर्मिनर डालेंगे जो कि प्लूरल के हिसाब से लगना हो। तो यहां दीज या दोज दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं दोस्त, दीज भी लगा सकते हैं दोज भी लगा सकते हैं। आपको ध्यान देना है, अर्थ, सेंटेंस का अर्थ को समझेंगे, उसके हिसाब से यूज करेंगे दोस्त। How blank space money do you want, मतलब कितना मनी डू यू वांट, पैसा आप चाहते हैं, मतलब कितना पैसा आप चाहते हैं। आपको याद होगा हम लोग क्या लगाए थे, मनी है, मनी क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, याद है? अनकाउंटेबल नाउन के हिसाब से आप बार बार आपको चीज बता रहे हैं, सेंटेंस का अर्थ समझिएगा, चूंकि सब ब्लैंक स्पेस के बाद देखिएगा ना एक नाउन लगा हुआ है, तब उस नाउन का अर्थ देखिएगा, उसके हिसाब से फिर प्लान कीजिएगा फिल करने का। डिटर्मिनर है ना दोस्त, तो उसके बाद ठीक हमारा क्या है, नाउन लगा हुआ होगा, नाउन को देख के पहचानिए, ट्राई कीजिए पहचानने का। यहां मनी है तो मनी क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, तो कुछ भी यहां पर होगा वो अनकाउंटेबल को कंसीडर करके लगना चाहिए। तो यहां पर क्या लग सकता है, मच लगाएंगे तो लगता है कि अच्छा लगेगा, है ना। How much money do you want, आपको कितना पैसा चाहिए। जैसे आप मांगते हैं पापा से तो पापा पूछते हैं ना, बेटा कितना चाहिए तुमको, पापा पचास रुपए चाहिए, पापा सौ रुपए चाहिए, पापा एक हजार रुपए चाहिए। आप बोलते हैं I have read blank space short stories in Hindi but only blank space in English. इसका एक बार आप अर्थ निकालने का ट्राई कीजिए, क्या होना चाहिए, एक बार ट्राई करें आप, देखिए कैसा लिखा हुआ है, क्या अर्थ होगा, ट्राई करें, देखिए कैसा होगा इसका अर्थ। आई हैव रेड, मैंने पढ़ा है, शॉर्ट स्टोरीज मतलब छोटी छोटी कहानियां, इन हिंदी मतलब मैंने हिंदी में छोटी छोटी कहानियां पढ़ी हैं, बट ओनली इन English लेकिन अंग्रेजी में। तो यहां पर हम क्या कर सकते हैं, I have read many short stories, मतलब मैंने यहां पर बहुत सारी छोटी छोटी कहानियां हिंदी में पढ़ी हैं, ऐसा हो सकता है। But only few in English, मतलब अंग्रेजी में बहुत कम पढ़ी है मैंने। तो इसको हम लोग कैसे लगाएंगे, अगर ऐसा लगाएंगे तो अच्छा लगेगा। आई हैव रेड, यहां पर, अ, क्योंकि देखिए यहां पर देखिए स्टोरीज लगी हुई है, यानी काउंटेबल नाउन है हमारा, तो मेनी लगा सकते हैं या फिर अलॉट लगा सकते हैं। अलॉट का मतलब भी होता है बहुत ज़्यादा, और मेनी का भी मतलब होता है बहुत ज़्यादा। I have read a lot short stories, मैंने बहुत सारी छोटी छोटी कहानियां हिंदी में पढ़ी हैं, but only few in English या सम।
सम भी आप लगा सकते हैं, सम माने थोड़ा। हम जानते हैं कि सम का इस्तेमाल दोनों में होता है, सम का इस्तेमाल काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों में होता है, ये तो हम लोग को पता है ना दोस्त, क्योंकि जब हम लोग काउंटेबल नाउन लगा देते हैं तो सम का अर्थ गिनने वाले के हिसाब से लगता है, लेकिन जब अनकाउंटेबल में लगा देते हैं तो सम का अर्थ बिना गिनने वाले के हिसाब से होता है। सम हमारा दोनों में यूज होता है दोस्त। सम या फ्यू दोनों आप लगा सकते हैं इन English. मतलब I have read many stories in Hindi but only a few in English, इस तरह से हम लोग इसको लगा सकते हैं। मैंने हिंदी में बहुत सारी छोटी-छोटी कहानियां पढ़ी हैं, लेकिन अंग्रेजी में बहुत कम पढ़ी है मैंने, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। How milk do you take every day, how माने कितना, मिल्क do you take आप लेते हैं प्रतिदिन, मतलब प्रतिदिन आप कितना दूध लेते हैं। तो आप जानते हैं मिल्क है, अनकाउंटेबल नाउन है, तो सिंपल ध्यान में रखना है कि अनकाउंटेबल नाउन में क्या-क्या सर बताए थे। Just think in that way and try to put particular word at this place. तो क्या लगाएंगे, how much milk लगाएंगे, तो शायद हमको लगता है कि अच्छा लग रहा है दोस्त। How much milk do you take every day, clear है। अगला है would you lend me your watch, would you lend me your watch, क्या आप अपना घड़ी मुझे उधार देंगे। लेंड मतलब क्या होता है, उधार देना, उधार देंगे for blank space days. Would you lend me your watch, क्या आप अपना घड़ी मुझे खाली जगह दिनों के लिए उधार देंगे। अगर कोई भी आदमी अगर आपसे कोई चीज उधार मांगता है तो क्या जीवन भर के लिए मांगता है ना, कुछ दिनों के लिए मांग सकता है उधार। तो क्या कर सकते हैं हम लोग यहां पर, फ्यू लगा सकते हैं या सम लगा सकते हैं। कुछ दिन के लिए ऐसे ही लगाएंगे ना, अभी तो थोड़ा हम लोग पढ़े थे लास्ट वीडियो में, फ्यू लगा सकते हैं, सम लगा सकते हैं दोस्त। फ्यू डेज भी हो सकता है, सम डेज भी हो सकता है। Next, there are blank space eggs in the basket, मतलब बास्केट में, बास्केट बोले तो टोकरी, हाँ, टोकरी में खाली जगह अंडे हैं। ज्यादा भी अंडे हो सकते हैं, कम भी अंडे हो सकते हैं, ठीक है, ज्यादा भी अंडे हो सकते हैं, कम भी अंडे हो सकते हैं। तो there are blank space eggs in the basket but there isn't खाली जगह बटर। यहां पर खाली जगह के जगह पे क्या करेंगे, ब्लैंक स्पेस के जगह पे, मतलब बास्केट में अंडे हैं और बटर नहीं, इजंट मतलब नहीं है। बास्केट में क्या बोल सकते हैं, बहुत सारे अंडे हैं। There are many eggs, there are मेनी एग्स लगा सकते हैं, ठीक है। There are many eggs in the basket, basket में, टोकरी में बहुत सारे अंडे हैं, but there isn't any butter, क्योंकि बटर तो है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल नहीं के लिए हम लोग कैसे लगाएंगे? Any butter. There are many eggs in the basket, basket में बहुत सारे अंडे हैं, लेकिन देयर इजंट एनी बटर, लेकिन उसमें बटर नहीं है भैया। जैसे आपको मम्मी सामान लाने के लिए बोलती है, बोलती है बेटा ये भी लेना, बेटा वो भी लेना, बेटा ये भी लेकर आना। बोलते ठीक है मम्मी हम सब लेकर आते हैं। जब उधर से लेकर आते हैं तो क्या होता है, कुछ सामान लाते हैं, कुछ छूट जाती है। अब मम्मी बोलती है कि बेटा तू लाया? हाँ, आप बोलते हैं हाँ बेटा, हाँ मम्मी हम ला दिए हैं। अब मम्मी चेक करती है सामान को, हाँ, देखा बेटा क्या क्या लाया, अरे यार इसमें तो सब है, वो कहाँ है? तो वो कहाँ है, बटर कहाँ है? तो बटर नहीं है, any butter. Blank space of the boys has broken some windows pane. Of the boys मतलब मान लेते हैं लड़के हैं, ठीक है, लड़के। अब देखिए एक चीज और, यहां हैज भी लगा हुआ है। हैज किसके लिए लगेगा भैया? यहां कोई ना कोई सिंगुलर आना चाहिए तभी उसके लिए हैज लगेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहां पर क्या भरेगा, यहां का वर्ब आपको इंडिकेट कर रहा है, ध्यान देना है। एक छोटे छोटे चीज पकड़िएगा, आपका एकदम बिल्कुल आंसर सही बैठेगा दोस्त। यहां पर लिखेंगे has broken this window pane, मतलब खिड़की, ये जो खिड़की लगी हुई है, खिड़की को किसी ने तोड़ दिया है। कौन तोड़ा है? कोई सिंगुलर आदमी होगा, यानी कि one of the boys. Singular के लिए क्या डालना पड़ेगा? यहां पर वन टू तो टू तो डाल नहीं सकते हैं, थ्री तो डाल नहीं सकते हैं, ये तो फिर प्लूरल हो जाएगा दोस्त। तो यहां पर क्या होगा, सिंगुलर होना चाहिए। तो सिंगुलर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। One of the boys has broken this window pane. यहां पर हैज के हिसाब से दोस्त सिंगुलर डालना पड़ेगा। क्लियर है? चलो परफेक्ट। अगला है द हस्बैंड, <laughs> जोक्स अपार्ट, हस्बैंड, महिलाएं हस्बैंड को हंस हंस के बजाते रहती है। <laughs> जोक्स अपार्ट दोस्त, the husband and wife are members of this club. Husband देखते ही मेरे दिमाग में वो चलने लगता है। चलो, the husband and wife are members of this club. देखो यहां पर कौन है, हस्बैंड भी है और वाइफ भी है, दो जने हैं। दो जने के लिए भी हम लोग क्या पढ़े थे दोस्त, हम लोग लास्ट वीडियो में याद होगा, हम लोग Determiners में पढ़े थे। हम लोग दो लोग हैं तो हम लोग या तो इधर लगा सकते हैं या तो फिर बोथ लगा सकते हैं। लेकिन इधर लगने का मतलब है बीच में हमको लोग को और भी लग जाता है, या इधर ऑफ के तरह लगाते हैं, इधर बॉयज लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर उस तरह का तो सिस्टम है नहीं, बोथ एक बचता है दोस्त। तो हम लोग यहाँ पर बोथ का अगर यूज करें तो both the husband and wife, यानी कि पति और पत्नी दोनों इस क्लब के सदस्य हैं। ज्यादा अच्छा लगेगा दोस्त। The story was published in blank space the local newspapers. The story was published मतलब ये कहानी छपी कहां पर, इन किसमें, द लोकल न्यूज़पेपर मतलब वहां के, अ, लोकल अखबारों में। किसमें, कितना, क्या, क्या लगा सकते हैं यहां पे, सोचिए। अगर यहां पर आप ऐसे लगाएं, क्या लगा सकते हैं? अगर the story was published in all the local newspapers, तो हमको लगता है कि दोस्त अच्छा लग रहा है। अगर सम लगाते तो some of the local newspapers होना चाहिए था, सम द लोकल न्यूज़पेपर तो होता नहीं। यस, अगर मेनी लोकल न्यूज नहीं, ऐसे मेनी भी नहीं बैठता। ऑल अच्छा लग रहा है दोस्त। The story was published in all the local newspapers. समझ में आ रहा है दोस्त? हम लोग जब इस तरह का प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो हमको क्या-क्या चीज़ का ध्यान देना है। सबसे पहला सेंटेंस का हम लोग को मीनिंग निकालना है, पहला प्रॉब्लम। देखिए दोस्त, कोई भी फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे तो हम लोग को सबसे पहला काम क्या होगा, सेंटेंस का मीनिंग निकालना, पहला काम। दूसरा, अगर उसमें देखना है कि अगर हम लोग को डिटर्मिनर फील करना है या कोई भी चीज़ फील करना हो, प्रीपोजिशन करना हो, तो जब प्रीपोजिशन पढ़ेंगे तो हम लोग वहाँ भी सीखेंगे, बट हम लोग अभी डिटर्मिनर की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर ह-, हम जानते हैं डिटर्मिनर के ठीक बाद कोई ना कोई नाउन आता है, तो नाउन को देखेंगे। नाउन क्या लगा, न्यूज़पेपर्स। यहाँ क्या लगा, हस्बैंड वाइफ। यहाँ है बॉयज़, यहाँ है एग्स, यहाँ पर क्या लगा, डेज, यहाँ मिल्क लगा, यहाँ शॉर्ट स्टोरीज लगा, यहाँ मनी लगा। तो ये हम लोग को देखेंगे। और उसके बाद एक चीज़ और देखेंगे कि उसमें वर्ब कैसा लग रहा है। वर्ब भी हमको बहुत हेल्प कर देता है दोस्त, कौन सा चीज़ आगे में लगना है, सब्जेक्ट कैसा बनना है, वो वर्ब दिखाई जाता है। अगर सिंगुलर वर्ब है तो हमारा, हमको एक चीज़ तो हिंट मिल जाता है कि वहाँ पर कोई ना कोई सिंगुलर फिल इन द ब्लैंक्स में कोई ना कोई चीज़ सिंगुलर आएगा। अब सिंगुलर आएगा तो हमारे पास पहले ही इतना से आधा हो जाता है ऑप्शन, और उसके बाद उसमें से टक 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 ढूंढेंगे और पट से वहाँ लगा देंगे दोस्त। इस तरह से हम लोग इसको कंप्लीट करते हैं। फिर अगला सेक्शन अभी शुरू करते हैं दोस्त, फिर से हम लिखते हैं और फिर से इसको सीखेंगे, करेंगे। जो भी हम लोग बनाएंगे दोस्त, इसको क्या करना है आपको, फटाफट इसको नोट डाउन करना है, इसका स्क्रीनशॉट।